2019 jonathan versus Scout, 2020 jonathan versus Rega, 2021 jonathan versus Ninja, 2022 jonathan versus goblin. हर साल नया लौंडा आता है मार्केट में बेस्ट बनने, नो डाउट। तो जो पहले बेस्ट होता है उसी से लोग कंपैरिजन करते हैं, उसमें कोई संदेह नहीं। हेलो सत्यम, कल जॉनी को देख दिल टूट गया मेरे भाई, यार क्या करें। आ, जॉनी को इस तरीके से दो बार देख लिया ना हमने। आ, जो पिछला वाला nodwin का लैन था उसमें भी सेम ही सिचुएशन थी एंड इस वाले लैन में भी सेम ही सिचुएशन थी, ठीक है, बट अगले वाले लैन में देखते हैं क्या चीजें बदल सकती है। ड्रॉप चेंज ही करना था एंड मैच में, तो करंट बेस्ट ड्रॉप के कुछ सिमिलर रोटेशन इस ड्रॉप लोकेशन लेना चाहिए था। यार मैं मानता हूँ ड्रॉप लोकेशन भले उन्होंने चेंज किया, बट अपनी रोटेशन एटलीस्ट वो चेंज नहीं करते तो काफी ज्यादा फायदा होता, क्योंकि उनको भी पता था यासनाया पे अगर एक टीम जा भी रही है तो भी नीचे वाला जो इलाका है वो खाली रहता है, वहां से आप रोटेट कर सकते हो। Do you think Scout can come back? यार अभी तो वो रेस्ट मोड पे हैं शायद, I guess. इस वाले में ज़्यादा हर्ट हुआ होगा क्योंकि फर्स्ट से सेकंड आए, ज़्यादा हर्ट हुआ होगा इस चीज़ को देख के कि एक टीम जो सेवेंथ प्लेस पे थी वो अचानक से टॉप पे पहुंच गई, उस चीज़ को देख के काफ़ी ज़्यादा बुरा लगा होगा, बट ठीक है। वैसे भाई कुछ 21 जुलाई वाला लैन के बारे में बताओ प्लीज़। देखो मैं तुमको पहले भी बोल चुका हूँ कि दो पॉसिबिलिटीज़ हैं। पहला पॉसिबिलिटी ये कि एक दिन हमारे पास टॉप जो 24 टीम्स हैं वो खेलें, उसके बाद जो टॉप 16 टीम हो वो अगले तीन दिन तुम्हारा फाइनल्स खेलें। एक पॉसिबिलिटी ये है। दूसरी पॉसिबिलिटी जो मैं सोच पा रहा हूँ वो ये हो सकता है कि 24 की 24 टीमें चारों दिन राउंड रॉबिन फॉर्मेट खेले और जो भी जीते वो जीते। तीसरा ये भी हो सकता है कि भाई साहब दो दिन क्वालिफायर्स कराया और दो दिन फाइनल्स कराया, उसकी भी पॉसिबिलिटीज हैं, बट कंफर्मेशन किसी भी चीज का नहीं। mazzy godl ने चोक कर दिया, कल रात नींद नहीं आई। नीरव भाई कोई बात नहीं, आने वाले समय में और भी बहुत ज्यादा इवेंट्स हैं, हार जीत बाकी सारी चीजें चलती रहती हैं। नए टीम्स जीतेंगे तभी जो पुरानी डोमिनेटिंग टीम्स हैं उनको समझ आएगा कि भैया कंपटीशन बढ़ गया है और अब और ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। तो मुझे देख के अच्छा लगा कि एक नई टीम जीती, चार मेजर इवेंट्स, दो लैन, दो ऑफिशियल, जिसपे तुम्हारी कुछ नई नई टीम्स जीती हैं, तो अच्छा लगा देख के। कंपटीशन ज्यादा बढ़ेगा, लौंडे और ज्यादा मेहनत करेंगे, बढ़िया है। आप कब कास्टिंग करोगे इस लैन में करोगे ना भाई? यार वही तो मैंने बोला। bgms में मोस्ट फिनिशर्स godl पर ट्रॉफी ओजी को क्यों? I guess वो मोस्ट चिकन डिनर का था, मोस्ट चिकन डिनर का था, बट मैं भी वही देख रहा था कि वो जो आ, उस पर लिखा हुआ था वो मोस्ट फिनिशर्स का लिखा हुआ था।
No doubt chicken dinner OG ने बहुत ज़्यादा निकाले हैं, बट वो जो उन्होंने टाइटल दिया उस पर मोस्ट फिनिशेस का टाइटल लिखा हुआ था। जैसे यहाँ पे तुम देखोगे ओवरव्यू में तुम्हारे पास ये फाइनल हंगर क्योर, इसमें ओजी को मिले पैसे, ठीक है, बट वो जो उन्होंने टाइटल दिया या जो भी अवार्ड दिया उस पर लिखा हुआ था कि मोस्ट फिनिशेस। अब वो मुझे समझ नहीं आया कि वो मोस्ट फिनिशेस कैसे था, क्या था, उसका मुझे समझ नहीं आया, बट ठीक है। अभी लॉन्डे चैट में लिख रहे हैं कि ओवरऑल फिनिशेस के बेसिस पे उनको मिला है। अब ओवरऑल फिनिशेस तो मित्र यहाँ पे दिख नहीं रहा, तो इसके बारे में मेरे को कोई आइडिया नहीं।